Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, जो मैंने अपना पिछला वीडियो बनाया था UGC NET से रिलेटेड, उसमें ट्वेंटी क्वेश्चन बताए थे और उसमें ऑब्जेक्टिव नहीं था। मैंने आप लोगों से कमेंट्स करके पूछा था और आपने मुझे अपने कमेंट्स में बताया कि आप लोग को ऐसा वीडियो ही पसंद है, तो मैंने उसी में ये नेक्स्ट वीडियो लाई हूँ मैं। और इसमें भी सेम वही पैटर्न है, इसमें भी हम ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस करेंगे और विद एक्सप्लेनेशन। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, सेरिफ टाइप्स होता है। ये क्वेश्चन बहुत आते हैं इस टाइप के, क्योंकि फॉन्ट से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा आया है इसमें। तो ये तो आपको मतलब फॉन्ट से रिलेटेड जो जो चीज़ें हैं बेसिक जितनी है वो आपको पढ़नी है, नाम याद रखने हैं कि कौन से सेरिफ है, सैन सेरिफ है, इसमें कौन कौन से इसका क्लासिफिकेशन है, कौन से इसके एग्जाम्पल है, ये याद रखना है। टाइम्स रोमन किस में आता है, ठीक है। तो सेरिफ क्या होता है, ये एक फॉन्ट का प्रकार होता है। जैसे कि दो टाइप के फॉन्ट हो गए, एक सेरिफ टाइप्स होता है, एक सैन सेरिफ होता है, आप लोगों ने नाम सुना होगा, ठीक है। तो सेरिफ फॉन्ट में क्या होता है कि एक तरीके से जब हम लेटर लिखते हैं तो लास्ट में, जैसे अगर हमने ए लिखा तो साइड में, दोनों साइड में थोड़ा सा एक स्लीपिंग लाइन जैसा, या बी लिखा तो बी में भी एक्स्ट्रा लाइंस होती है, या सी लिखा तो हल्की सी उसमें कर्व लाइन जैसी दिखाते हैं, ठीक है। तो उसको ही बोलते हैं सेरिफ। एक सजावटी स्ट्रोक है, ऐसे समझ लेते हैं, जो एक अक्षर के अंत में लगाया जाता है। अभी एग्जाम्पल पिक्चर में दिखाएंगे तो आपको और क्लियर होगा, ठीक है। ये जो मैंने लिखा है यहाँ पे old style, transitional, Didone and slab serif, ये एज it is ऐसे ही आप लोग को याद रखने हैं क्योंकि इसको एग्ज़ाम में पूछा जाता है। और अगर हिंदी में भी आप जाएंगे तो भी उसमें यही लिखा रहता है, तो इसके चक्कर में मत पड़िएगा कि इसको इंग्लिश हिंदी में याद कर लें, ठीक है। तो ये सारे नाम आपको इंग्लिश में ही याद करने हैं, क्योंकि जब आप पेपर देखेंगे तो कुछ नाम तो उसमें आपको हिंदी का भी इंग्लिश में देखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा, हिंदी में भी सेम एज it is वो यही उठा के लिख देते हैं, ठीक है। तो ये दो चीज़ें यहाँ पे हैं। पहली तो ये कि इसका वर्गीकरण है, मीन्स ये क्लासिफिकेशन है, old style, transitional, Didone and slab serif. ये ध्यान से देखने वाली बात है क्योंकि वर्गीकरण अलग चीज़ है और इसके जो एग्जाम्पल हैं फॉन्ट के वो अलग चीज़ है। जैसे Times New Roman, Garamond, Baskerville and Georgia, इसके कुछ फॉन्ट उदाहरण हैं, ठीक है। ये फॉन्ट के उदाहरण हैं। जब हम टाइपिंग वगैरह करते हैं तो हमने ऊपर देखा है, हम फॉन्ट सेलेक्ट करते हैं, अलग अलग तरीके के फॉन्ट आते हैं उसमें। तो ये पूछा जाता है, घुमा के ऐसे पूछता है कि गारमोंड या बास्करविले किसके अंतर्गत आता है। कई बार सेरिफ दिया रहेगा या कई बार ट्रांजिशनल या slab serif, Didone, old style, इसमें से कुछ भी दे सकता है। तो अगर आपको पता है चीज़ें कि हाँ ये इसी का क्लासिफिकेशन है और सेरिफ टाइप का है तो आपको आसानी रहेगी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। और सेरिफ और सैन सेरिफ याद करना बहुत इजी है क्योंकि सेरिफ होता है जिसमें थोड़ा सा सजावटी नीचे की तरफ होता है, और सैन सेरिफ क्या होता है, वो सिंपल फॉर्म, सिंपल फॉन्ट होता है, ठीक है। अभी हम देखते हैं, ये देखिए तो ज़्यादा समझ में आएगा, दोनों लगा रखा है मैंने, सेरिफ और सैन सेरिफ। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, हमेशा पूछा जाता है, हर तरीके से पूछा जाता है, ठीक है। देखिए ये जो सिंपल दिया हुआ है तो ये सैन सेरिफ है, ठीक है। एच भी आप देख सकते हो, टी भी देख सकते हो, एकदम प्लेन है। बट जो सेरिफ फॉन्ट होता है इसमें ये टी में देखिए कैसे दिया हुआ है, स्लेंटिंग लाइन की तरह थोड़ा सा, है ना, और आई में भी हल्का सा उसको तिरछा करके दे दिया है। तो ये जो स्ट्रोक्स होते हैं छोटे छोटे, ये होते हैं हमारे सेरिफ फॉन्ट में, और सैन सेरिफ हमारा होता है सिंपल फॉर्म में। और उसके हमें जो क्लासिफिकेशन है वो हमें याद करना पड़ेगा, उसके नाम हमें लर्न करने हैं, ठीक है। एक और एग्जांपल से और समझ में आएगा। ये देखिए एस ऊपर वाले का देख लीजिए और नीचे वाले का, दोनों का आपको अच्छे से डिफरेंस समझ में आ जाएगा। जो सैन सेरिफ होता है, सैन सेरिफ मतलब सैन आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, सैन सेरिफ मतलब विदाउट स्ट्रोक्स और सेरिफ विद स्ट्रोक्स, ठीक। ये देखिए, I think अब ज़्यादा समझ में आया होगा। ये देखिए दूसरा क्वेश्चन भी उसी वही वाला है, मैंने एक साथ दोनों बता दिए। सैन सेरिफ टाइप्स होता है टाइपोग्राफी और लेटरिंग में एक सैन सेरिफ गॉथिक या सिंपल लेटर फॉर्म होता है, ठीक है। स्ट्रोक्स के अंत में सेरिफ नाम विस्तारित विशेषताएं नहीं होती हैं। इसके क्या है वर्गीकरण है, grotesque, neo grotesque, geometric and humanist. ये हमेशा पूछे जाने वाली जो जो आ, मतलब इससे रिलेटेड जो वो होती है ना, आ, जैसे शब्द अगर आया, जैसे एरियल, फ्यूचरा, हेल्वेटिका, हेल्वेटिका बहुत बार पूछा गया है, फ्यूचरा भी कई बार पूछा गया है। तो अगर हमने इसको पढ़ रखा है तो हमारे लिए आसानी है कि ये सैन सेरिफ टाइप के एग्जाम्पल हैं, ठीक। ये देखिए ये एकदम सिंपल होता है। ये हो गया हमारा sans serif. I think serif और सैन सेरिफ आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है द एवेंजर ब्रॉन्ज मूर्ति शिल्प है, ठीक है। पहले ये मूर्ति देख लीजिए आप लोग, ठीक है। ये है, इसमें भी जो मैंने 25 क्वेश्चन बनाए हैं ये सारे के सारे आपके पहले UGC NET में या तो वो मैचिंग में पूछे गए हैं या तो इसको सीक्वेंस मिलाने में आया है, इसमें किसी ना किसी तरीके से आया हुआ है। तो ये अर्नस्ट बारलाच, इसमें तो जितने भी मैंने रखे हैं, जो भी मूर्तिकार हैं या प्रिंट मेकर पढ़ेंगे हम या मतलब आर्टिस्ट पढ़ेंगे, चित्रकार पढ़ेंगे, वो सारे के सारे इम्पॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि उससे आसपास से भी चीज़ें आ सकती हैं, ठीक है। तो अर्नस्ट बारलाच क्या हैं, ये हैं हमारे जर्मन अभिव्यक्तिवादी मूर्तिकार और प्रिंट मेकर और लेखक, ठीक है। एवेंजर मीन्स हिंदी में है बदला लेने वाला, ठीक। ये इनका मूर्ति शिल्प है और टाइम भी आप एक बार पढ़ लोगे तो ज़्यादा सही रहेगा। प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत में बनाया गया था, जब बारलाच एक राष्ट्रवादी था और जर्मन सेना की अजय शक्ति का प्रतिनिधित्व करता था। ठीक है, बाद में जो और इसकी वो बने उसमें लकड़ी के जो लकड़ी का बनाया गया था, एक तो ये ब्रॉन्ज का था, दूसरा जो लकड़ी का था उसको नाजियों द्वारा जब्त कर लिया गया था। मेन ये है कि ये जो एवेंजर है नाइनटीन फोर्टी फोर्टीन में बना था और किसमें, ब्रॉन्ज में। पहले इसको बनाया गया था मतलब, और बाद में इसको कास्ट किया गया था नाइनटीन थर्टी में, ठीक, ब्रॉन्ज में। नेक्स्ट है Swiss art collective groups 33 and Alliance के संस्थापक सदस्य थे। ठीक, ये नाम सब टफ लग रहे होंगे आपको, लेकिन ये सारे के सारे पहले आ चुके हैं, इसलिए मैंने इनसे ही रिलेटेड क्वेश्चन बनाए हैं। वॉल्टर बॉडमेर स्विस 1903 से 1973 इनका बर्थ है, 1903 में और 73 में इनकी डेथ। प्रभावशाली स्विस कला समूह ग्रुप 33 और एलियंस के संस्थापक सदस्य। ठीक, वॉल्टर बाडमेर ने अमूर्त ज्यामिति दुनिया को प्रतिच्छेद करने वाली रेखाओं और रंगीन विमानों को चित्रित किया। इसलिए थोड़ा सा हिंदी में डिटेल लिख दी है, चाहे तो आप नोट डाउन भी कर सकते हो, क्योंकि जो कथन भी आते हैं, कथन बहुत आते हैं, कथन भी इससे रिलेटेड आ सकते हैं। ठीक है, ये क्या था, मतलब ये फेमस थे जो धातु होती है, मतलब धातु की प्लेट की मूर्ति कला में इन्होंने अलग-अलग तरीके से मतलब उसका प्रयोग करके तरह तरह से मूर्तियाँ बनाई थी। और जो फेमस था इनका क्या, किस वजह से थे, वेल्डेड वॉल हैंगिंग रिलीफ करते थे। ठीक, और काम भी अभी मैं दिखाऊंगी तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएंगी चीज़ें। इन्होंने क्या किया था, एक तरीके से गण-, गणित और प्रतीक लिखा है ना यहाँ पे, गणित और प्रतीक की पहेली से मिलते जुलते हैं। आप, आप इनका काम देखो तो आपको समझ में आएगा। ठीक है, इन्होंने अपने करियर के दौरान बहुत तरीके की आधुनिकतावादी तकनीकों का पता लगाया जो पोस्ट इम्प्रेशनिज्म से शुरू हुई और सिंथेटिक क्यूबिज्म और अंत में कंस्ट्रक्टिविज्म की ओर बढ़ गई। ठीक, तो ये देखिए, ये तो एक इनका है कैल्डियोस्कोप। ठीक, आप ये देख सकते हो उसमें कैसे लाइन, ज्योमेट्रिकल फॉर्म, इन सब का यूज़ करके एक तरीके से इनको बनाया गया है। इनकी पेंटिंग्स में इस तरीके के फॉर्म्स मिलेंगे। स्कल्पचर में भी ये देखिए वेल्डेड वॉल स्कल्पचर जो बताया अभी पढ़ा था ना, वेल्डेड स्कल्पचर के लिए फेमस है। तो ये वॉल माउंटेड जो वेल्डिंग करके जो स्कल्पचर बनाए जाते हैं उसके लिए ये फेमस थे। ठीक है, ये इनका ये है, अनटाइटल्ड है ये। नेक्स्ट है हमारा रजत घोष प्रसिद्ध हैं। ठीक है, रजत घोष प्रसिद्ध हैं। एक एक आर्टिस्ट के बारे में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पर जितना पॉसिबल हो सकता है एक वीडियो में लाने की मैं वो कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि ये बहुत डिटेल में भी नहीं पूछा जाएगा। बट उनका आपको अगर कुछ भी पता है, एटलीस्ट वो क्या थे या किस मीडियम किस टेक्निक में काम किया, कुछ फेमस काम, तो आपको आसानी रहेगी। क्योंकि विजुअल आर्ट में जो नेट का पेपर होता है ऑलरेडी उसका इतना लेंदी सिलेबस है कि हर चीज़ हमें याद करना आसान नहीं रहता है।
ठीक है, नेक्स्ट है, तो जितना आप पढ़ते जाओगे आपको नई नई चीज़ें मिलती जाएंगी, उसी से आपको नोट्स बनाने हैं, अलग अलग आर्टिस्ट के बारे में डिटेल में पढ़ना है। ज़्यादा से ज़्यादा वेस्टर्न आर्टिस्ट थे और वो भी जितने बाद के आर्टिस्ट थे उनसे बहुत क्वेश्चन आता है। मीन्स जब ये क्यूबिज्म है और ये कंस्ट्रक्टिविज्म है और इन सब सरलिज्म है, इन सब के जो आर्टिस्ट हैं, फेमस आर्टिस्ट तो हैं ही, उसके अलावा भी जो अन्य आर्टिस्ट होते हैं उनके बारे में, और जितनी भी मॉडर्न रिलेटेड हैं जैसे एब्स्ट्रैक्ट आर्ट है, पॉप आर्ट है, इनमें सब में जितने भी आर्टिस्ट हैं, इवन इनके नाम तो आपको पता होने ही चाहिए। ठीक है, रजत घोष प्रसिद्ध हैं। रजत घोष कौन है? रजत घोष हैं हमारे बिहार के प्रसिद्ध मूर्तिकार। लोक देवताओं, लोक देवियों, मतलब ये क्या करते हैं, इनकी जो मूर्तियां हैं आप अभी दिखाऊंगी भी मैं इसमें, इनकी जो मूर्तियां हैं वो ज़्यादातर मैथोलॉजी से रिलेटेड और देवी देवताओं के जो विषय को लेके ही बनाते हैं। और किस काम के लिए? टेराकोटा, टेराकोटा के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है ये। ठीक, और ये किसके बेटे हैं, ये भी इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये हैं हमारे प्रसिद्ध फोटोग्राफर थे जो मनोरंजन घोष, उनके पुत्र हैं। स्पष्ट रूप से इनकी जो कृतियाँ थीं क्या थी, मेन तो यही है कि लोग जो फोक मोटिव्स थे और जो लोक कलाकृतियाँ होती हैं, जो लोक तत्व होते हैं, लोक शैली होती है, उन सब से ही प्रेरित थे। एक इनका फेमस काम है ये, बिहार में एक इको पार्क है, वहाँ पे 2012 में बिहार दिवस एक मनाया गया था समारोह, उसमें स्थापित किया गया था। क्या है ये? राजा शैलेश की मूर्ति। ये जो राजा शैलेश हैं वो जो मिथिला है बिहार का जगह है जहाँ की, वहाँ के जितने भी मतलब जो कहानियाँ हैं वहाँ के पुरा मतलब पुराने पुराणों से रिलेटेड जो भी मिथिला जगह से संबंधित कहानियाँ हैं, मीन्स मैथोलॉजी से में जो जो मिथिला से रिलेटेड है उस पर इन्होंने काम ज़्यादा किया है। ठीक है, तो जो ये राजा शैलेश की मूर्ति इन्होंने लगाई थी, जो कहाँ के, जो दुसांधों के राजा थे, ये कहाँ जगह, मिथिला में ही कोई गांव होगा। ठीक, तो ये कहाँ पे स्थापित है? ये हमारी स्थापित है बिहार में एक इको पार्क में। ठीक है, और दूसरा क्या है, ये देखिए, ये आप देख सकते हो। ठीक है, ये है इनकी। अब तो आप लोगों को पेंटिंग है या स्कल्पचर है बहुत ध्यान से देखना है, क्योंकि अब तो ऐसे भी पूछता है पेंटिंग या स्कल्पचर देख के कि ये किसका है या किस कलाकार का है। ये दूसरा देखिए मैनकाइंड टेराकोटा का। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है इनके बारे में मैंने लिख दी है कि बिहार में जो म्यूज़ियम है वहाँ पे इन्होंने क्या, इनका एक वो लगा था, इंस्टॉलेशन लगाया था उन्होंने, किस चीज़ का, टेराकोटा का ही एक इंस्टॉलेशन लगाया था। ठीक, इंपॉर्टेंट चीज़ है। बिहार संग्रहालय के जो मतलब क्षेत्रीय खंड था वहाँ का, मतलब जो क्षेत्रीय जो उनको मिला होगा ना जगह एक तरीके से संग्रहालय के अंदर, उसमें इन्होंने एक टेराकोटा का इंस्टॉलेशन बनाया था। उसमें क्या था, भगवान कृष्ण की बेटी और पुत्र साम चाकिबा, ठीक है, ये दो लोग हैं, साम चाकिबा की लोक कथाओं से प्रेरित था। और ये इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि अगर अगर घुमा के भी आता है या कहीं और भी आपको, तो ये याद रखिएगा, साम चकेवा एक हिंदू फेस्टिवल है जो कहाँ पे होता है, मिथिला रीजन में, ठीक है, मिथिला रीजन में होता है। सामा चकेवा बोलते हैं इसको, सामा चकेवा ये होता है हमारा मिथिला में, और ये एक हिंदू फेस्टिवल भी है। तो ये जो लोक कथा है वहाँ कृष्ण के बेटी और पुत्र से संबंधित साम और चाकेबा, उनसे संबंधित जो कथा थी उससे ये ये टॉपिक वही है, जहाँ बेटी को एक पक्षी में बदल दिया गया और बाद में उसके भाई द्वारा स्वयं को वापस लाया गया था, ठीक है। अगर ऐसे मान लीजिए आ जाता है और रजत घोष का नाम नहीं दिया, सपोज़ ये आ जाता है कि साम और चाकेबा से संबंधित लोक कलाओं से संबंधित चित्र मूर्ति किसने बनाई है, टेराकोटा किसके हैं ज़्यादा इस टॉपिक से रिलेटेड, तो आपको पता रहेगा ये हैं हमारे रजत घोष के, ठीक है। नेक्स्ट है हेल्वेटिका क्या है। हेल्वेटिका क्या है, हेल्वेटिका है एक फॉन्ट, ठीक है, फॉन्ट का एक प्रकार है और किसके अंतर्गत आता है, सैन सेरिफ टाइप फेस है। ये हमेशा पूछा जाता है, इसके अंदर के आपको ज़रूर पढ़ने हैं कि ये किसके अंतर्गत आता है। जैसे ये सैन सेरिफ है कि सेरिफ है ये पूछता है, या अगर कथन में आता है तो ऐसे आता है कि हेल्वेटा हेल्वेटिका है, अगर सपोज सैन सेरिफ है कि सेरिफ है, ऐसे करके देख के उसमें पूछता है, ठीक है। तो ये सैन सेरिफ टाइप फेस है जिसे 1957 में Swift typeface designer Max Miedinger द्वारा एडवर्ड हाफमैन के साथ विकसित किया गया था। यहाँ पे जो ये दो नाम हैं इनके बारे में आया था, इसका क्वेश्चन ये आया था कि हेल्वेटिका की मतलब डिज़ाइन किसने बनाया और इनका नाम दिया हुआ था और मैच करना था, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चन आता है के साथ विकसित किया गया था। और जो ये वाला फॉन्ट है अगर इसका यूज़ देखते हैं तो इसका यूज़ हम क्या करते हैं, ज़्यादातर कहाँ पे होता है, जो कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम है, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, उसमें इसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ होता है इस व-, मतलब फ़ॉन्ट का। और दूसरी क्या चीज़ है कि जो आ, मतलब जो ब्रांड हैं बड़े-बड़े, General Motor, Jeep, Target, Verizon, ऐसे जो ब्रांड हैं उनमें भी जो नाम है उसके उसमें हेल्वेटिका फ़ॉन्ट का यूज़ हुआ है, ठीक है। इसका उपयोग परिवहन साइनेज, मतलब जो एरो और वो सब बने होते हैं ना, साइन होते हैं परिवहन से रिलेटेड, उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है, जिसमें न्यूयॉर्क में एमटीए और वॉशिंगटन डीसी मेट्रो सिस्टम शामिल है। ठीक, तो तीन चीज़ें आ गई निकल के, एक तो computer operating system, word processing software से रिलेटेड फॉन्ट है ये। सेकंड चीज़ है कि इसका जैसे कि General Motor, Jeep, Target, Verizon जैसे बड़े जो वो हैं ब्रांड हैं उसके, उसमें इस फॉन्ट का यूज़ होता है। तीसरा क्या है, जो परिवहन ट्रैफिक से रिलेटेड जो साइन होते हैं उसमें भी इसका यूज़ होता है। ठीक है, ये देखिए कैसे सिंपल होता है, इसका एग्जाम्पल लगा हुआ है, एकदम सिंपल होता है, इसमें कोई स्ट्रोक्स नहीं है क्योंकि सैंस सेरिफ फॉन्ट है। और ये आपको ध्यान रखना है, सैंस सेरिफ में हमारा बिल्कुल प्लेन होता है, उसमें कोई भी स्ट्रोक्स नहीं होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है बोल्शेविज्म से क्या तात्पर्य है। ठीक है, ये एक शब्द है, इसका जो शब्द का प्रयोग किया गया था पहली बार 1920 में। ठीक है, और ये क्या था, एक प्रगतिशाली सांस्कृतिक आंदोलनों की निंदा करने के लिए नाजी जर्मनी में राज्य प्रायोजित आलोचकों द्वारा व्यापक रूप से इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द था। ठीक है, ये पहली बार 1920 में वीमर जर्मनी में एक मुद्दा बन गया था। जर्मनी की जगह है एक वीमर, जब मैक्स अर्न्स्ट और मैक्स बैकमैन जैसे जर्मन कलाकारों को एडोल्फ हिटलर, नाजी पार्टी और अन्य जर्मन राष्ट्रवादियों ने सांस्कृतिक बोल्शेविक के रूप में निंदा की थी। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा Palantino Optima and Zapfino typeface किसने डिज़ाइन किया था। ठीक है, ये डिज़ाइन किया था हरमन जैप ने। ठीक है, हरमन जैप ने एक जर्मन डिज़ाइनर और सुलेखक थे। ठीक है, इन्होंने डिज़ाइन किया था, जो कहाँ से थे, जर्मनी के डार्मस्टाट में रहते थे। और जो इनकी मतलब वाइफ थी वो भी एक डिज़ाइनर थी, मतलब टाइप फेस डिज़ाइनर थी, गुडरुन जैपफ वॉन हैसे। ठीक है, नाम इंग्लिश में इसीलिए लिखा हुआ है, हिंदी में कई बार नहीं समझ में आता है तो इंग्लिश में आप पढ़ सकते हो। इनके द्वारा ही ये डिज़ाइन किया गया था। तीनों नाम याद रख लीजिएगा, कोई भी ऑप्शन में आ सकता है कई बार। नेक्स्ट है, ये देखिए तीनों फॉन्ट के भी एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है, ग्रेवर का उपयोग किया जाता है। ग्रेव्योर का उपयोग किसमें किया जाता है? ये क्या होता है, छोटे से काटने का एक उपकरण होता है जिनका उपयोग पत्थर की स्थापना मीन्स पत्थर को सेट करने में या बनावट, सेटिंग है ना, पत्थर की बनावट है यानी सेटिंग, स्थापना और बनावट, ये बनावट नीचे वट हो गया है, इसको बनावट है ये यानी टेक्सचरिंग, और सजावटी अलंकरण और पारंपरिक हाथ उत्कीर्णन के लिए किया जाता है। ये एक तरीके से टूल है ब्यूरिन जिसे ग्रेवर भी कहा जाता है, एक इनग्रेविंग टूल होता है, ठीक है। क्या है मीन्स ग्रेवर क्या है? एक टूल है। किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है ये? स्पेशली पत्थर की सेटिंग और उसमें जो टेक्सचरिंग करते हैं, अलग-अलग तरीके से बनाते हैं फॉर्म, और सजावटी जो अलंकरण करते हैं हाथों से, हाथ के द्वारा उत्तीर्ण उत्कीर्ण करके, उसमें इसका यूज़ होता है, ठीक है। ब्यूरिन जिसे ग्रेवर भी कहा जाता है, एक इनग्रेविंग टूल होता है, मीन्स ब्यूरिन और ग्रेवर की चीज़ है। ये देखिए ऐसा होता है। नेक्स्ट है, उदारवाद या संकलनवाद से आप क्या समझते हैं, ठीक है। ललित कलाओं में उदारवाद एक प्रकार की मिश्रित शैली है या एक विशेष शैली नहीं थी। सामान्य तौर पर यह शब्द विभिन्न प्रभावों के एक ही काम में संयोजन का वर्णन करता है, ठीक है। इक्लेक्टिक शब्द का इस्तेमाल पहली बार जोहान जोआचिम विंकलमैन, ठीक है, विंकलमैन नाम है इनका, जो पूरा नाम है जोहान जोआचिम विंकलमैन ने कारेंसी, कारेंसी नाम है आर्टिस्ट का, की कला की विशेषता के लिए किया था, जिन्होंने पुनर्जागरण और शास्त्रीय परंपराओं से अपने चित्रों के तत्वों को शामिल किया था। वास्तव में एगोस्टिनो एनिबेल और लोदोविको कैराची ने अपनी कला में माइकल एंजेलो की रेखा, टीशियन के रंग, कैरेजियो के क्यारोस्क्योरो और राफेल की समरूपता और अनुग्रह को संयोजित करने का प्रयास किया था। अब इसका मतलब समझ लेते हैं। उदारवाद या संकलनवाद क्या होता है? बेसिकली यह एक मिश्रित शैली थी कलाकारों की। जब कोई आर्टिस्ट अपने काम में, मतलब अपने पेंटिंग में, एक ही पेंटिंग में वो अलग-अलग कलाकारों की जो विशेष जो उसका स्टाइल होता था, उन सबको एक साथ, मतलब अलग-अलग आर्टिस्ट से एक एक चीज़ ली, किसी की रेखा से प्रभावित हुआ, किसी के कलर से प्रभावित हुआ, किसी के लाइट एंड डार्क शेड से प्रभावित हुआ, और उन सबको अपने चित्रों में ए, मतलब डालने की कोशिश करी, तो उस जो ये शैली थी वो कहलाई हमारी उदारवाद या संकलनवाद, ठीक है। तो बेसिकली क्या हो गई, ये मिश्रित शैली हो गई। और इसका अगर पहली बार यूज़, पहली बार अगर इस शब्द का इस्तेमाल किसने किया था, विंकलमैन ने, और किसकी कला के लिए किया था, दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है, इसीलिए जितना बोलने से ज़्यादा समझाने में आता है उतना लिखने पे जो चीज़ लिखी होती है तो आप नोट बना के उसको बाद में पढ़ सकते हो, बट जितना मैं बोलती हूँ उस पर ज़्यादा आपको I think उससे आपको ज़्यादा समझ में भी आता होगा और याद करने में आसानी रहती है। तो क्या है उदारवाद या संकलनवाद? एक मिश्रित शैली है। जब कई कलाकारों की जो टेक्निक होती है उसको जब कलाकार अपनी किस अपनी पेंटिंग में यूज़ करता है तो उसको हम बोलते हैं उदारवाद या संकलनवाद। इसका यूज़ सबसे पहले विंकलमैन ने किया था। किसकी कला के लिए किया था? कारेसी, कारेसी की कला की विशेषता के लिए किया था, जिन्होंने क्या किया था, पुनर्जागरण। देखिए दोनों चीज़ें हैं। उन्होंने कहा था ऐसा नहीं होता है कि कोई भी आर्टिस्ट किसी भी चीज़ से, मतलब ऐसा नहीं है कि वो पुराने जो शास्त्रीय कला है, पुरानी कला है हमारी, उससे प्रेरित होता है और उससे वो प्रभावित होता है तो वो केवल उन्हीं तत्वों का आत्मसात करता है। वो उसके साथ साथ अगर वो पुनर्जागरण काल से संबंधित कलाकारों की जो कुछ विशेषताएं हैं उनको भी आत्मसात करता है तो इसमें कुछ गलत नहीं होता है और ये एक मिश्रित शैली कहलाती है। इसी वजह से ये जो तीनों आर्टिस्ट हैं, एगोस्टिनो, एनिबेल एंड लोडोविच कैराची, इनका पूरा नाम ये है, ने अपनी कला में इन लोगों ने क्या किया था, माइकल एंजेलो की रेखा से प्रभावित थे, टीशियन के कलर से और कैराविजियो की जो फेमस स्टाइल थी कैरोस्क्योरो यानी लाइट एंड डार्क का शेड, और राफेल की समरूपता और अनुग्रह को संयोजित करने का प्रयास किया था। I think अब आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि संकलनवाद या उदारवाद किसे कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, हर एक फ्रेंड ज़रूरी होता है। ठीक है, हर एक फ्रेंड ज़रूरी होता है, यह विज्ञापन की लाइन लिखी गई थी। मैंने विज्ञापन कला पे कई वीडियोस अपलोड करे हैं पहले ऑलरेडी, मैं उसकी Playlist इस पे लगा दूंगी, आप वहां से जाके वो ज़रूर एक बार आप लोग रीड करिएगा, पढ़िएगा, क्योंकि उससे जो क्वेश्चन बहुत सारे उसमें मैंने टैग लाइन में भी के बारे में बनाए हैं, टॉप टेन एजेंसीज़ के बारे में बनाए हैं, ठीक है, टॉप टेन एड पर्सनालिटी के बारे में बताया है। तो ये सारे वीडियो आपके लिए UGC NET के लिए स्पेशली मैंने बनाए हैं, क्योंकि ये और किसी भी एग्ज़ाम में नहीं पूछा जाता है, ये स्पेशली UGC NET में ही पूछा जाता है। और मुझे आ, मैंने जब वो बनाया तो उसका बहुत अच्छा फीडबैक भी मिला मिला था। बहुत बच्चों को बस ये ऑब्जेक्शन था कि मैंने बहुत सारी चीज़ें उसमें इंग्लिश में लिखी हैं, बट एक चीज़ आपको बता दें कि अगर आप एक बार रीडिंग कर लेते हो, क्योंकि ये सारी चीज़ें इतनी इम्पॉर्टेंट हैं कि इसमें अगर आप एक एक लाइन हिंदी में पढ़ना मुश्किल होता है। आप लोग खुद भी पढ़ते हो तो हर चीज़ I think Hindi में नहीं पढ़ पाते हो। आप खुद भी एक बार पेज पलट के इंटरनेट पे सर्च कर लेते हो कि हाँ ये इसके बारे में क्या होता है, क्योंकि जब हम पेपर दे देते हैं, जो बच्चे पहली बार दे रहे हैं उनको तो अभी आइडिया नहीं होगा, बट जो ऑलरेडी दे चुके हैं उन्हें अच्छे से पता है, क्योंकि कुछ चीज़ों के जो हिंदी में लिखा होता है वो same as it is English का ही वर्ड होता है। तो अगर आप इंग्लिश में पढ़ रखा है तो अच्छा है, आप दोनों तरफ से अगर देखोगे तो आपको आसानी। अब हिंदी में अगर हमने पढ़ लिया, इंग्लिश में सम नहीं समझ में आ रहा है तो फिर कंफ्यूजन हो जाता है। ठीक है, तो वो बहुत टफ नहीं है, आप जाके उस Playlist से, उसमें पूरा इंग्लिश नहीं है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिक्स है, तो आप एक बार जो भी बच्चे अभी तैयारी कर रहे हैं स्पेशली UGC NET की, वो उन वीडियो को ज़रूर देखें, मुझे पता है उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो उसमें मैंने इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन बनाए हैं। अमूल के बारे में बहुत पूछा जाता है, मैंने अमूल के बारे में एक अलग से उसमें भी डिटेल से बना रखा है।
तो इसमें क्या है, हर एक फ्रेंड ज़रूरी होता है। ये विज्ञापन की लाइन लिखी गई थी अमिताभ भट्टाचार्य के द्वारा, ठीक है। अमिताभ भट्टाचार्य क्या है, सिंगर हैं, पता है। और कहाँ से बिलोंग करते हैं, ये हमारे बिलोंग करते हैं यूपी से, ठीक है, बंगाली हैं। और इन्होंने क्या किया, ज़्यादातर बंगाली सॉरी बॉलीवुड की मूवीज़ में और देव डी जो मूवी आई थी देव डी, उसमें भी इनका एक गाना था इमोशनल अत्याचार, ये गाना इनका बहुत फेमस हुआ था। तो इन्होंने ही लिखा है हर एक फ्रेंड ज़रूरी होता है, इन्हीं की लाइन है ये। नेक्स्ट है डायमंड टिप्ड नीडल्स का प्रयोग होता है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है डायमंड टिप्ड नीडल्स, ये ग्राफिक से रिलेटेड है। ड्राई पॉइंट इंटेग्लियो की एक प्रिंट मेकिंग तकनीक है जिसमें एक छवि को प्लेट में तेज़ धातु या हीरे के बिंदु की एक कठोर सुई के साथ उकेरा जाता है, ठीक है। ये एक टूल है, स्पेशली इसका यूज़ किस में होता है, ड्राई पॉइंट में, ठीक। ड्राई पॉइंट किसकी टेक्निक है, इंटेग्लियो की। तो एक तरीके से सुई होती है, इसके साथ इसको उकेरा जाता है। परंपरागत परंपरागत रूप से मीन्स पहले प्लेट तांबे की थी, लेकिन अब इतना ज़्यादा प्रयोग हो रहा है, दिन पर दिन नए नए चीज़ों से आर्टिस्ट कलाकार अपना अलग अलग स्टाइल डेवलप कर रहा है। तो अब क्या हो गया है, एसीटेट, जस्ता या प्लेक्सी ग्लास का भी आमतौर पर उपयोग किया जाता है। पहले जो यूज़ होता था वो स्पेशली बेसिकली तांबे की प्लेट का होता था, लेकिन अगर आप ये है कि अब इस टाइम क्या हो रहा है, इस टाइम अलग अलग टेक्निक यूज़ हो रही हैं, अलग अलग चीज़ों से कलाकार, जैसे सिल्क स्क्रीन का होता है, सिल्क स्क्रीन में बेसिकली सिल्क का ही कपड़ा यूज़ होता है, ठीक है। बट अब क्या हो गया है कि कलाकार नए नए प्रयोग करता है, वो और भी चीज़ों का मतलब और दूसरे दूसरे कपड़ों का भी यूज़ करने लगा है, तो ये कलाकारों पे डिपेंड करता है, ठीक। तो ये क्या हो गया, एक टूल होता है, ये देखिए, ठीक है, डायमंड टिप्ड। नेक्स्ट है संगीता बिजलानी का नाम किस एडवर्टाइजमेंट से जुड़ा हुआ है? संगीता बिजलानी का नाम जुड़ा हुआ है निरमा वॉशिंग पाउडर वाले एड से, ठीक। यह विज्ञापन, ये मैचिंग में इस टाइप के क्वेश्चन बहुत आते हैं। अगर आर्टिस्ट दे दिया है या आ, मतलब किसने कौन सी लाइन लिखी है, किस विज्ञापन की कौन सी टैग लाइन है, किसका कौन ब्रांड एम्बेसडर है, ये सारी चीज़ें मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आती हैं। तो वॉशिंग पाउडर निरमा ये विज्ञापन है 1982 में। अभिनेत्री कौन थी इसमें? संगीता बिजला बिजलानी के चेहरे का यूज़ हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है buttons, needle and thread old newspaper का प्रयोग कौन सा कलाकार करता है, ठीक है। ये हैं हमारी इंडिया की हैं, तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं हेमावती गुहा, ठीक है, हेमावती गुहा हैं, तमिलनाडु से हैं। और ये किसके कार्य से प्रभावित थी? ये बहुत ज़्यादा एंडी वारहोल तथा बारबरा हेपवर्थ से काम के कामों से, पश्चिम के कलाकारों से प्रभावित थी। इनका काम देख लीजिए, ये ज़रा कैसे ये बटन्स का यूज़ करती हैं, ये देखिए, ये पेंटिंग है, इसमें इन्होंने बटन्स का यूज़ किया हुआ है, नीडल का, नीडल का भी यूज़ करती हैं अलग-अलग पेंटिंग्स में, ठीक है, और थ्रेड धागे का यूज़ करती हैं। ये टाइटल है इसका, स्टेरी नाइट बटन्स, नीडल और थ्रेड का यूज़ किया इन्होंने एक्रेलिक ऑन कैनवास। ये चित्र किस कलाकार का है? बहुत से बच्चों को ये पेंटिंग अगर देखी होगी तो पता होगा, ठीक है। ये है हमारा लाफिंग कैवेलियर, ठीक है, सुना होगा आप लोगों ने लाफिंग कैवेलियर के बारे में। किसका है? जो ये फेमस आर्टिस्ट है हमारे फ्रांस हाल्स, ठीक है, फ्रांस हाल्स का चित्र है। किस शैली से बिलोंग करते थे? ये हमारे बारोक कला शैली के प्रसिद्ध चित्रकार थे, ठीक। 1624 में बनाया था ये चित्र, कई बार पूछा गया है लाफिंग कैवेलियर, ठीक है। इसका माध्यम कैनवास है और कहाँ पे संग्रहित है? वेलेक कलेक्शन इन लंदन में। इसमें पेंटिंग में क्या है, अगर आप ध्यान से देखो तो आप देखोगे कि ये हंस रहा है, पर ए, मतलब चित्र को देख के लगता है कि कल जो ये है पोर्ट्रेट वो हंस रहा है, पर वास्तव में ये हँसी नहीं लगती। ऐसा लगता ना कि किसी ने जबर मतलब एक रहस्यमयी मुस्कान है, वास्तव में हंस नहीं रहा है, लेकिन कहा जा सकता है एक रहस्यमय मुस्कान है जो उसकी उल्टी हुई मूछों से बहुत अधिक बढ़ जाती है, मीन्स ऊपर की तरफ जो फोल्ड हो गई हैं मूछें उससे और अधिक बढ़ जाती है। और इसकी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लाफिंग कैवेलियर का उपयोग मैककेवन की बियर, बियर आती है, कोई एक ब्रांड है मैककेवन, उसमें इसके लोगों के रूप में इसका यूज़ हुआ, ठीक है। नेक्स्ट है जापानीज़ वार गॉड, ठीक है, जापानीज़ वार गॉड 1958 मूर्ति शिल्प है। ये देखिए ये मूर्ति शिल्प, ठीक, ब्रॉन्ज में है। ये है हमारा सर एडवर्ड लुइस पाउलोजी, ठीक है, ये स्कॉटिश कलाकार थे, इन्होंने भी मूर्ति कला और ग्राफिक कलाकारों कार्य के लिए जाने जाते हैं। किस लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहे हैं? क्योंकि ये पॉप कला के अग्रदूतों में से एक माने जाते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया अभी इससे पहले कि पॉप कला और जो एब्स्ट्रैक्ट आर्ट है, ऑप आर्ट, पॉप आर्ट, ये सारे आपको बहुत अच्छे से इनके जितने भी आर्टिस्ट हैं, आर्टिस्ट इवन मतलब स्कल्प्टर हैं, जो प्रिंट मेकर हैं या ग्राफ वो कोई पोस्टर से रिलेटेड है, या जैसे कि किसी ने विज्ञापन में काम किया, बहुत सारे विज्ञापन के डिज़ाइन बनाए, तो ये सारी चीज़ें जो वहाँ की पश्चिम की मॉडर्न आर्ट है उससे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। The art and craft art movement संबंधित है, एक सेकेंड, The art and craft art movement संबंधित है। तो ये जो आर्ट एंड क्राफ्ट मूवमेंट है इसके लिए तीन लोगों का नाम आता है। एक तो है हमारे A W N Pugin Pugin, John Ruskin जो फिलोसफर हैं, पता होगा आपको, आर्ट क्रिटिक भी हैं। थर्ड है विलियम मॉरिस, ठीक है, artist William Morris, John Ruskin Ruskin और A W N Pugin. English architect हैं, डिज़ाइनर और आर्टिस्ट एंड क्रिटिक भी हैं। जॉन रस्किन कौन है? राइटर हैं, फिलोसफर, आर्ट क्रिटिक हैं, ठीक। फिर विलियम मॉरिस को भी आप जानते हैं, ब्रिटिश टेक्सटाइल डिज़ाइनर हैं, poet, artist, novelist, translator and social activist. ये तीनों लोग किससे जुड़े थे? The art and craft art movement से। नेक्स्ट है, कियोस्क किससे संबंधित है? कियोस्क, ठीक है, कियोस्क क्या होता है? एक तरीके का वो होता है, मतलब विज्ञापन का एक तरीका होता है। और ये स्टैंड मतलब जैसे कि अस्थायी स्टैंड होता है, मीन्स इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पे ले भी जा सकते हैं, ठीक है। ये कियोस्क क्या होता है? विज्ञापन का एक अस्थायी माध्यम होता है, एक छोटा स्टैंड जिसका उपयोग विपणन मीन्स विज्ञापन उद्देश्यों के लिए, व्यापार के उद्देश्यों के लिए किया जाता है। इसको विशेष रूप से हम कहाँ देख सकते हैं? जब हम मॉल वगैरह में जाते हैं वहाँ पे देख सकते हैं। खुदरा कियोस्क अक्सर शॉपिंग मॉल या व्यस्त शहर की सड़कों पर महत्वपूर्ण पैदल यातायात के साथ स्थित होते हैं और मालिकों को अपने उत्पादों या सेवाओं के विपणन के लिए कम लागत वाला विकल्प प्रदान करते हैं। अब देखिए, हिंदी में लिखने में खुद ही इतना कन्फ्यूज़न होता है, जो चीज़ें होती हैं वो अगर इंग्लिश में पढ़ लो कई बार कुछ शब्द तो ज़्यादा समझ में आ जाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है, ये एक प्रचार का माध्यम होता है। ये देखिए, पहले आप देख लीजिए तो ज़्यादा समझ। इस टाइप के आपने देखे होंगे, जैसे अगर हम मॉल वगैरह में जाते हैं कई बार हमें इसे खुद से ही इसमें सारी चीज़ें होती हैं, हम बस टच स्क्रीन होता है और आपको जो जो चीज़ चाहिए या जिस हिसाब से वो खुद ही इसमें सब सेलेक्ट हो जाता है। तो ये एक तरीके से क्या इस, जो इस टाइप के विज्ञापन होते हैं उसको क्या बोलते हैं हम, कियोस्क, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है कियोस्क के बारे में, बिलबोर्ड के बारे में, ठीक। तो कियोस्क यही हो गया हमारा, क्या होता है, अस्थायी स्टैंड होता है, ठीक। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी ले जाया जा सकता है, इसका उपयोग विज्ञापन के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, सुपंडी एंड शिखरी शंभू प्रमुख किरदार हैं। टिंकल आप लोगों को याद होगा, कॉमिक आती थी बच्चों की पत्रिका, ठीक। अब तक की सबसे ज़्यादा पढ़ी और पसंद की जाने वाली बच्चों की पत्रिका थी। सुपुंडी और शिकारी शंभू जैसे किरदार उसी में थे, जो अभी भी हम सभी को याद हैं शायद। बचपन की सारी प्यारी यादें दी। और कहाँ से प्रकाशित होती थी? 1980 में इंडिया बुक ऑफ ट्रस्ट द्वारा प्रकाशित होती थी। ये देखिए, जिन्होंने पढ़ा होगा उस टाइम उनको याद होगी ये टिंकल।
नेक्स्ट है लास्ट, अमर चित्र कथा 1967 के फाउंडर हैं, ठीक है। तो इसके फाउंडर हैं वॉल्ट डिज्नी ऑफ इंडिया जिसको बोलते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। वॉल्ट डिज्नी ऑफ इंडिया कौन है हमारे? अंकल पाई या अनंत पाई, जिन्हें अंकल पाई बोलते हैं। ये क्या थे? भारतीय शिक्षाविद और भारतीय कॉमिक्स में अग्रणी थे। इन्होंने दो हास्य पुस्तक श्रृंखलाओं के निर्माता के रूप में प्रसिद्ध हैं। एक तो अमर चित्र कथा, जिसमें भारतीय जो मैथोलॉजी हैं, लोक कथाएं हैं, पुराण से संबंधित और ऐतिहासिक पात्रों की आत्मकथाओं को दोहराया था, और दूसरी क्या है, एक टिंकल, ये बच्चों का संकलन। तो क्या हुआ, अनंत पई जिन्हें अंकल पाई भी बोलते हैं, क्या है, वॉल्ट डिज्नी ऑफ इंडिया है। कई क्वेश्चन मिल जाते हैं। कौन सी इनकी फेमस है, एक तो टिंकल हो गई बच्चों की कॉमिक्स, और दूसरी कौन सी थी, अमर चित्र कथा। तो फ्रेंड्स आज के ये मेरे ट्वेंटी क्वेश्चंस थे। अब यही पैटर्न रहेगा आगे भी मेरे क्वेश्चन का, जो सीरीज अभी जब तक एग्ज़ाम नहीं होते हैं, अभी I think date नहीं आई है, क्लियर डेट नहीं पता है ना कि कब है एग्ज़ाम, पर अक्टूबर में है एग्ज़ाम, सिक्स, सिक्स अक्टूबर से I think start है, सिक्स से एट में जब भी होगा आप लोगों का। तो तब तक मैं कोशिश करूँगी ज़्यादा से ज़्यादा इसी टाइप के और वीडियोस लाने के, और इसके अलावा भी आपके अगर कोई क्वेश्चन है, कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हो, क्योंकि टाइम कम बचा है, हर एक टॉपिक पे पूरा डिटेल में बनाना थोड़ा पॉसिबल नहीं है, इसलिए कम टाइम में अगर हमें ज़्यादा पढ़ना है तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा तरीके से क्वेश्चन को पढ़ना पड़ेगा। इस टाइम और भी प्रैक्टिस कर रहे हैं जो बच्चे, उनको जितने पुराने पेपर हैं ज़्यादा से ज़्यादा वो सॉल्व करने हैं, उन वो जो जितने पुराने पेपर सॉल्व करेंगे और उसके आसपास के जितने क्वेश्चन बनते हैं वो सारे सॉल्व करके अपने नोट्स बना के पढ़ना चाहिए, जिससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है, I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अब अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।